हेलो फ्रेंड्स, Durga Kitchen में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ Mithi Lassi. Mithi Lassi बनाने के लिए हमने एक कटोरी ये फ्रेश दही लिया है, दो चम्मच मैंने फ्रेश मलाई और ये चार से पाँच चम्मच मैंने चीनी ली है और ये लिया है मैंने रोज़ सिरप। तो बनाना स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। तो लेंगे एक मिक्सी जार और उसमें ये सारा दही हम डाल देंगे। दही फ्रेंड्स हमारा बिल्कुल चिल्ड है, तो आप दही को बिल्कुल ठंडा ही यूज़ करें। और मैंने ये चीनी डाल देते हैं इसी के साथ। आप इसे अपने हिसाब से जैसा आप मीना मीठा पसंद करें उस हिसाब से आप इसे डाल सकते हैं। थोड़ा सा मैं इसमें ये सिरप डाल देती हूँ और कुछ बर्फ़ के टुकड़े इसी के साथ डाल दूँगी। एक गिलास में इसमें पानी, पानी बिल्कुल चिल्ड डाल रही हूँ बहन, और इसे मिक्स कर लेते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, लस्सी हमेशा Mithi Lassi गाढ़ी ही अच्छी लगती है, तो आप जिस हिसाब से पसंद करते हो वही रखें। ये देखिए, बस इसे गिलासों में डाल देती हूँ। मैंने लिए दो गिलास और दो गिलासों में मैं इसे इस तरह से फ्रेंड्स डाल देती हूँ। गर्मी के सीज़न में ठंडी ठंडी Mithi Lassi बहुत ही बढ़िया लगती है फ्रेंड्स। आप इसे इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगी। ऊपर से डाल दूँगी मैं ये थोड़ी सी फ्रेश मलाई। आप चाहें तो इसमें कोई भी आइसक्रीम ऐड कर सकते हैं। इसे इसमें डाल देते हैं। थोड़ा सा मैं इसमें रोज़ सिरप डाल देती हूँ गार्निश के लिए, सिर्फ इस तरह से। और गुलाब की पत्तियों से मैं इसे सजा देती हूँ। आप इसे इस तरह से सजाना चाहें तो सजाएँ, नहीं तो ये वैसे ही बहुत सुंदर लग रही है, टेस्टी लग रही है। तो बस आप इसे एंजॉय कीजिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए आपको ये Mithi Lassi कैसी लगी रेसिपी। Durga Kitchen के साथ ज्वाइन करें, जुड़े रहें हमेशा Durga Kitchen के साथ। Thank you.